UDDESHYA ACADEMY में आप लोगों का स्वागत है बच्चों। आज हम नीति निर्देशक तत्वों के बारे में अध्ययन करते हैं। नीति निर्देशक तत्व आयरलैंड के संविधान से उद्धृत है। भारतीय संविधान में कुल तीन सौ पंचानबे अनुच्छेद और बारह अनुसूचियाँ वर्तमान में नियोजित की गई हैं। नीति निर्देशक तत्व को भाग चार में, जैसे कि हमारे संविधान में कुल बाईस भाग हैं, जिनमें से भाग चार में नीति निर्देशक तत्वों के बारे में वर्णन किया गया है। यह जो है राज्य नीति निर्देशक तत्व जो हैं अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन में इसका वर्णन किया गया है। नीति निर्देशक तत्वों को हमारे संविधान विदों ने इसलिए इसको भारतीय संविधान में जगह दी ताकि इसको जैसे जैसे हमारे राज्य सरकार या केंद्र सरकार में, चूँकि भारत जब आज़ाद हुआ उस समय हमारे पास उसने संसाधन नहीं थे कि इसको जो है पूर्ण रूप से लागू किया जा सके, लेकिन जब जैसे जैसे हमारे पास संसाधन होते गए तैसे उस वैसे वैसे जो है इन नीति निर्देशक तत्वों को लागू किया गया। नीति निर्देशक तत्व जो है न्यायोचित नहीं होते हैं, इनको न्यायालय में चुनौती नहीं दी जा सकती है, लेकिन ये राज्य सरकार के ऊपर निर्भर करता है कि कैसे इनको क्रियान्वित करना है। तो भारतीय संविधान में नीति निर्देशक तत्वों को भाग चार के अंतर्गत अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन में इनको समायोजित किया गया है। अनुच्छेद छत्तीस में इनकी परिभाषा दी गई है राज्य के नीति निर्देशक तत्वों की। अनुच्छेद सैंतीस में इस भाग में समाहित तत्वों को लागू कैसे लागू किया जाएगा, जैसे छत्तीस से अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन के अंतर्गत जो भी बातें इसमें वर्णित की गई हैं इनको कैसे लागू किया जाएगा, भाग सैंतीस में इसका वर्णन किया गया है। भाग अनुच्छेद अड़तीस में राज्य लोक कल्याण की अभिवृद्धि के लिए सामाजिक व्यवस्था बनाएगा। राज्य का कार्य होगा कि नागरिकों को किस नागरिकों के सामाजिक, आर्थिक और राजनैतिक उत्थान कैसे हो, ये जो स्टेट जो है स्टेट के अपने संसाधनों के ऊपर निर्भर करता है कि कैसे नागरिकों के लोक कल्याणकारी कार्य को किस प्रकार किया जाए कि उनका सामाजिक और राजनैतिक उत्थान हो सके, या इसका वर्णन अनुच्छेद अड़तीस के अंतर्गत किया गया है। अनुच्छेद अड़तीस में व्यवस्था दी गई है कि राज्य लोक कल्याण की अभिवृद्धि के लिए सामाजिक व्यवस्था बनाएगा। तो जैसे कल्याणकारी कार्यों में जैसे राज्य सरकारें जो है विभिन्न प्रकार की योजनाएँ लाती हैं, जैसे इस समय वर्तमान में वर्तमान सरकार ने इस, इसके नागरिकों के उत्थान के लिए, जैसे बालिकाओं के उत्थान के लिए जो विभिन्न प्रकार की योजनाएँ लागू करती हैं। अनुच्छेद उनतालीस में राज्य द्वारा अनुसरणीय कुछ नीति निर्देशक सिद्धांत जो है वर्णित किए गए हैं। कुछ नीतियाँ निर्धारित की गई हैं, जैसे समान कार्य के लिए समान वेतन, महिलाओं और पुरुषों को समान कार्य के लिए समान वेतन दिया जाएगा, किसी के साथ किसी भी प्रकार का भेदभाव नहीं किया जाएगा। इसका वर्णन अनुच्छेद उनतालीस के अंतर्गत किया गया है। अनुच्छेद उनतालीस में व्यवस्था दी गई है कि राज्य द्वारा अनुसरणीय कुछ नीतियाँ निर्धारित की गई हैं, जैसे महिलाओं और पुरुषों में अगर समान कार्य कर रहे हैं तो उनको समान वेतन दिया जाएगा। अनुच्छेद उनतालीस का में वर्णन किया गया है समान न्याय एवं निःशुल्क विधिक सहायता, सबको जो है बराबरी का न्याय मिलेगा, किसी के साथ किसी प्रकार का भेदभाव नहीं किया जाएगा। और अगर कोई नागरिक अक्षम है या उसके पास उसने जो है संसाधन उपलब्ध नहीं है तो उसको राज्य का राज्य का कर्तव्य होता है कि उसको निःशुल्क विधिक सहायता प्रदान करे, जिससे वो जो न्याय पाने में सक्षम हो सके। इसका वर्णन अनुच्छेद उनतालीस का में किया गया है। अनुच्छेद उनतालीस का कहता है समान न्याय एवं निःशुल्क विधिक सहायता, सबके साथ समान न्याय होगा। अगर कोई व्यक्ति या कोई नागरिक अक्षम है, वो जो है न्यायालय में उतना सक्षम नहीं है कि वो न्यायालय में अपनी बात रख सके, तो उसको राज्य का कर्तव्य होता है कि उसको निःशुल्क विधिक सहायता प्रदान करे। अनुच्छेद चालीस में अनुच्छेद चालीस में ग्राम पंचायती राज व्यवस्था का वर्णन किया गया। अनुच्छेद चालीस में कहा गया है कि पंचायती राज के बारे में, पंचायत पंचायत का गठन। अनुच्छेद 40 में पंचायत का गठन किस प्रकार होगा, इसका वर्णन अनुच्छेद 40 में किया गया है। पंचायती राज व्यवस्था को संवैधानिक दर्जा तिहत्तरवां संविधान संशोधन आया, उसके तहत पंचायती राज व्यवस्था को संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया। हमारे देश में सबसे पहले पंचायती राज व्यवस्था राजस्थान राज्य में लागू की गई 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को। पंचायती राज व्यवस्था सबसे पहले राजस्थान में लागू की गई। उस समय देश के प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू थे। तो अनुच्छेद चालीस में पंचायती राज व्यवस्था का गठन, इसके बारे में वर्णन किया गया है कि जब हमारा देश लागू हुआ उस समय इतने संसाधन नहीं थे कि पंचायती राज व्यवस्था को क्रियान्वित किया जा सके, लेकिन जैसे जैसे हमारा देश जो है विकास के पथ पर अग्रसर हुआ, वैसे वैसे इन सभी जो है तत्वों को भारतीय संविधान के द्वारा जो है लागू किया गया। उसी में पंचायती राज व्यवस्था है, इसको तिहत्तरवां संविधान संशोधन आया, उसी के तहत पंचायती राज व्यवस्था को संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया। तो अनुच्छेद चालीस में पंचायती राज व्यवस्था के बारे में वर्णन किया गया है। अनुच्छेद इकतालीस कहता है, अनुच्छेद इकतालीस में वर्णन किया गया है, अनुच्छेद इकतालीस में वर्णन किया गया है कुछ दशाओं में काम, शिक्षा और लोक सहायता पाने का अधिकार। कुछ दशाओं में, कुछ दशाओं में, कुछ दशाओं में काम, शिक्षा और लोक सहायता पाने का अधिकार, और लोक सहायता, लोक सहायता पाने का अधिकार, पाने का अधिकार। इसका वर्णन भारतीय संविधान का अनुच्छेद इकतालीस कहता है कुछ दशाओं में काम, शिक्षा और लोक सहायता पाने का अधिकार है। इसी के अंतर्गत महात्मा गांधी रोजगार, रोज, ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना लागू की गई है। अनुच्छेद इकतालीस की ये देन है कि हमारे देश में सभी व्यक्तियों को काम, शिक्षा और लोक सहायता पाने का अधिकार है। तो ये जो है, ये व्यवस्था जो है जैसे महात्मा गांधी रोजगार गारंटी योजना, इसी का परिणाम है अनुच्छेद इकतालीस का। तो सभी हमारे देश के सभी नागरिकों को काम, शिक्षा और लोक सहायता पाने का अधिकार होगा। इससे जो है राज्य जो है वंचित नहीं कर सकती है। तो इसका वर्णन अनुच्छेद इकतालीस में किया गया है। महात्मा गांधी रोजगार गारंटी योजना इसी अनुच्छेद इकतालीस का ही परिणाम था। अनुच्छेद बयालीस में व्यवस्था दी गई है, अनुच्छेद बयालीस में व्यवस्था दी गई है कि काम की न्याय संगत और मनोचित दशाओं का तथा प्रसूत सहायता का उपबंध। काम, काम की न्यायोचित, न्यायोचित, काम की न्यायोचित, काम की न्यायोचित एवं काम, काम की न्यायोचित एवं मनुचित दशाओं का, मनुचित दशाओं का एवं प्रसूति सहायता पाने का अधिकार, प्रसूति सहायता, सहायता, प्रसूति सहायता पाने का अधिकार, पाने का अधिकार। काम की न्यायोचित एवं प्रसूति दशा, काम की न्यायोचित एवं मनोचित दशा एवं प्रसूत सहायता पाने का सभी नागरिकों को अधिकार होगा। मतलब अगर स्टेट जो है काम देता है तो उसकी जो है अनुकूल दशा होनी चाहिए, अनुकूल परिस्थितियाँ होनी चाहिए, जिससे नागरिक जो है अपने को समायोजित कर सके। तो इसलिए व्यवस्था दी गई अनुच्छेद बयालीस में काम की न्यायोचित यानी एवं मनोचित दशा हो, मतलब मन के अनुकूल दशा हो, जिससे जो है नागरिक अपने आप को समायोजित कर सके एवं प्रसूत सहायता पाने का अधिकार। मातृत्व योजना जो राज्य सरकार द्वारा लागू की गई है, इसी अनुच्छेद बयालीस का परिणाम है, जिसमें प्रसूत सहायता गर्भवती महिलाओं को अच्छा उनके अच्छे स्वास्थ्य एवं उनकी उनका स्वास्थ्य अच्छा रहे, इसलिए पौष्टिक भोजन की व्यवस्था जो सरकार करती है, इसी जो है अनुच्छेद बयालीस का परिणाम है कि जो है प्रसूत सहायता पाने का स्त्रियों को अधिकार है। तो माताओं को जो प्रसूत सहायता मिलती है अनुच्छेद बयालीस का ही परिणाम है। अनुच्छेद तिरालीस में, अनुच्छेद तिरालीस में व्यवस्था दी गई है, अनुच्छेद तिरालीस में व्यवस्था दी गई है कर्मकारों के लिए निर्वाह मजदूरी। कर्मकारों कर्मकारों के लिए निर्वाह मजदूरी निर्वाह मजदूरी। जो भी हमारे देश का जो भी नागरिक जो श्रम में लगा होता है, उसको ऐसी उसका ऐसा मूल्य हो जिससे वो अपने आवश्यक आवश्यकताओं की पूर्ति कर सके। ऐसी व्यवस्था अनुच्छेद तैंतालीस में इसका वर्णन किया गया है कि सभी नागरिकों को इतना उसका मूल्य दिया जाए कि जिससे वो आवश्यक आवश्यकताएँ जो हैं, रोटी, कपड़ा और मकान, उसकी भरपाई हो सके। ऐसा वर्णन भारतीय संविधान का अनुच्छेद तिरालीस करता है। अनुच्छेद तिरालीस में व्यवस्था दी गई है कि कर्मकारों के लिए निर्वाह मजदूरी, जो मजदूरी उसको मिले वो पर्याप्त मिले जिससे वो अपना जीव जीविकोपार्जन कर सके। इसका वर्णन अनुच्छेद तिरालीस में किया गया है। अनुच्छेद चौवालीस में, अनुच्छेद चौवालीस में समान नागरिक संहिता, समान नागरिक संहिता। अनुच्छेद 44 में समान नागरिक संहिता का वर्णन किया गया है। समान नागरिक संहिता लागू करने वाला गोवा भारत का पहला देश बना है। अब तक जो भी 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस में हमारा देश आज़ाद हुआ, हमारे देश का पहला राज्य जो है गोवा, ऐसा राज्य बना जो समान नागरिक संहिता को लागू किया है। अभी तक हमारे देश का कोई भी राज्य समान नागरिक संहिता को लागू नहीं कर सका गया। समान नागरिक संहिता का तात्पर्य होता है विधि के समक्ष सभी व्यक्ति समान होंगे, उनको समान न्याय मिलेगा, उनको समान अधिकार मिलेगा, ऐसा वर्णन जो है अनुच्छेद चौवालीस के अंतर्गत किया गया है।